नमस्ते साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Digital Sahayata यूट्यूब चैनल के आज के इस विशेष वीडियो में। तो साथियों, एक बार फिर से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों के लिए और जो लाभार्थी नए इस योजना के तहत जुड़ना चाहते हैं, ऐसे सभी लाभार्थियों के लिए आ, दोस्तों एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से बहुत बड़ी जो अपडेट है और खुशखबरी है साथियों, वो निकल कर आ चुकी है। क्योंकि साथियों, जितने भी नए लाभार्थी इस योजना के तहत जुड़ना चाहते हैं, ऐसे सभी लाभार्थियों के लिए एक बार फिर से pm kisan Samman nidhi yojana की जो ऑफिशियल पोर्टल है उसे नए registration के लिए शुरू कर दिए गए हैं। और अब जो है लाभार्थियों की नई registration की जो प्रक्रिया है वो ऑफिशियल तौर पर शुरू हो चुकी है, जिसके अंदर जितने भी लाभार्थी इसमें पंजीकरण करेंगे सभी लाभार्थियों की जो डिटेल्स है उसे ब्लॉक स्तर, जिला स्तर और स्टेट यानी कि राज्य स्तर से दोस्तों वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद उन्हें pm kisan Samman nidhi yojana का जो लाभार्थी है वो बनाया जाएगा। तो साथियों, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को आज के डेट में देने वाला हूं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा ताकि पूरी जानकारी आप सभी को अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों, पोर्टल के अंदर नए registration की प्रक्रिया ऑफिशियली अब शुरू हो चुके हैं, जहां पर लाभार्थी अपने ब्लॉक कार्यालय में, उसी के साथ जिला के अंदर सीएससी सेंटर यानी कि प्रज्ञा केंद्र में या फिर अपने मोबाइल से खुद जो है ऑनलाइन कर सकते हैं। सभी ऑनलाइन प्रक्रियाओं में दोस्तों जो अप्रूवल का प्रोसेस होता है साथियों वो अलग-अलग होता है। अगर आप सीएससी सेंटर या फिर मोबाइल के माध्यम से ऑनलाइन करते हैं तो दोस्तों जो अप्रूवल है वो आपको ब्लॉक, जिला और राज्य स्तर से लेना होता है। या फिर अगर आप जिला स्तर से अपना आवेदन करते हैं तो साथियों जो अप्रूवल है वो आपको आ, सिर्फ जिला स्तर से ही लेना होता है। उसके बाद आपके जो आवेदन है वो स्वीकृत हो जाती है, उसके बाद आपके खाते में पैसा भी आना स्टार्ट हो जाता है। तो सभी डिटेल्स एक एक करके मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले जो लाभार्थी अपने मोबाइल और सीएससी के माध्यम से registration करना चाहते हैं वो किस तरीके से registration कर पाएंगे, उसके बाद जिला स्तर की जो डिटेल्स है वो भी मैं आप लोगों के सामने शेयर करूँगा। तो साथियों जो registration प्रक्रिया है उसे करने के लिए आप सभी को गूगल या फिर क्रोम के अंदर P M Kisan dot G O V dot in search करना है। आप यहाँ पर इस वेबसाइट के अंदर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद साथियों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा न्यू फार्मर registration करके, सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार के जो डिटेल्स है वो ओपन होंगी, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आप रूरल फार्मर है या फिर अर्बन फार्मर है। अगर आप शहरी क्षेत्र के किसान हैं तो यहाँ पर अर्बन फार्मर registration पर क्लिक करेंगे। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र के किसान हैं तो रूरल फार्मर registration पर आप सिलेक्टेड रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो आधार नंबर है वो डालना है। जो भी आपका आधार नंबर होगा उसे आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसके बाद आपको दूसरे साइड में आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट करना है, जो भी आपका स्टेट होगा। और उसके बाद साथियों यहाँ पर जो कैप्चा आपको दिख रहा है इसे same to same fill up करके आपको इस जगह कैप्चा कोड में फिलअप करना है और उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। जो नंबर यहाँ पर आप फिलअप करेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को आपको वहाँ पर डालना है। उसके बाद आपके आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, फिर उस ओटीपी को भी आपको वहाँ पर फिलअप करना है और उसके बाद आपके सामने जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। फॉर्म को फिलअप करने फॉर्म में दोस्तों काफ़ी सारे आपको डिटेल्स देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आपको अपना जो था डिस्ट्रिक्ट है साथियों वो सिलेक्ट करना होगा, प्रखंड सिलेक्ट करना होगा, आपको अपना विलेज सिलेक्ट करना होगा और उसके बाद साथियों अपने आधार से जुड़े जो डिटेल्स है, एड्रेस है वो फिलअप करना है। उसके बाद आपके ज़मीन से संबंधित डिटेल्स वहाँ पर डालने होंगे, ज़मीन के जो दस्तावेज है वो अपलोड करने हैं और उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपकी जो डिटेल्स है वो सबमिट हो जाएगी और आपका दोस्तों जो registration है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो स्टेटस आप सेल्फ रजिस्टर्ड फार्मर है, सीएससी फार्मर है, इस पर क्लिक करेंगे और अपना आधार नंबर से अपने जो स्टेटस है उसे चेक कर सकेंगे कि आपका आवेदन कहाँ पर पेंडिंग है। फिर उसे दोस्तों स्टेप बाय स्टेप जो पेंडिंग डिटेल्स है उसे अप्रूवल भी करा सकते हैं। तो साथियों ये तो हो गई सीएससी और पोर्टल के माध्यम से registration की प्रक्रिया। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि जिला स्तर पर आप किस तरीके से जो है registration करा सकते हैं। आपको डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा जिला में जो भी आपके नोडल अधिकारी है उनके पास। नोडल अधिकारी की जो डिटेल्स है वो अगर जानना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है उस पर आप क्लिक करेंगे, आपको अपना जिला सेलेक्ट करना होगा। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद तो आप जो है अपने ज़िले की जो नोडल अधिकारी है उनकी डिटेल्स आप प्राप्त कर लेंगे। आपको वहाँ पर जाना होगा, बताना होगा कि मुझे इस योजना के तहत लाभ लेना है, मेरा पंजीकरण कर दे। तो उनके द्वारा जो डिटेल्स है, डॉक्यूमेंट है वो जांच किए जाएंगे। उसके बाद आपका registration ऑन the spot किया। वहाँ पर जब आप registration कराएंगे तो आपको कहीं पर भी अप्रूवल नहीं कराना होगा। 24 घंटे के अंदर आपका जो registration है वो कंप्लीट हो जाएगा और आप जो है बेनिफिशरी बन जाएंगे। तो साथियों ये दो तरीके हैं pm kisan samman nidhi yojana के तहत वर्तमान में registration के, जिसमें अगर आप जिला में जाकर registration कराते हैं तो दोस्तों आपको आ, कहीं पर भी अप्रूवल की प्रक्रिया को फॉलो नहीं करना होगा। और अगर आप सीएससी या फिर मोबाइल के माध्यम से ऑनलाइन करते हैं तो दोस्तों आपका आवेदन जो है ब्लॉक स्तर से, जिला स्तर से और स्टेट स्तर से जो है आ, आवेदन को अप्रूव किया जाता है और उसके बाद आपको बेनिफिशरी बनाया जाता है। तो साथियों अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो दोनों तरीकों को आप यूज कर सकते हैं। अगर आप जेन्युइन फार्मर हैं तो आपका जो registration है वो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और आप इस योजना के तहत जो बेनिफिशरी है वो बन जाएंगे। तो साथियों ये थी जानकारी pm kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत नए registration से संबंधित। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के और भी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।